Hello everyone, यह है Apollo Microsystems के quarter 3 के result तो आगे यहाँ पर analyze करके देखते हैं इस share के results यहाँ पर कैसे आए हैं तो देखते हैं यहाँ पर इस share के total income को yearly basis में यहाँ पर जो income है वो 8,269 लाग थी जो quarterly basis में 9,204 लाग यहाँ पर हो गई है quarterly basis में यहाँ पर जो share की income है वो यहाँ पर increase हुई है इस share के total expenses को देखे total expenses yearly basis में 7,173 लाग था जो quarterly basis में 7,747 लाग यहाँ पर हो गया है income के साथ-साथ यहाँ पर share के expense भी increase हुए है total comprehensive income yearly basis में 660 लाग था जो quarterly basis में 1010 लाग के करीबन यहाँ पर हो गया है आगे हमें share के जो है earning per share को भी देख लेते हैं earning per share yearly basis में 3.15 पैसे था जो है 42 पैसे के राउंड यहाँ पर हो गया है overall analyze करने के बाद देख सकते हैं यहाँ पर जो share की result है वो अच्छे देखने को मिले हैं price level की बात करें तो इस मन तक का share का maximum target आपको जो है 130 रूपे के राउंड यहाँ पर देखने को मिल जाएगा तो hold करके रखना चाहे तो आप इस share को यहाँ पर जो है कर दो है